झारखंड के इस चुनावी मौसम में दिन हो या रात, सुबह हो या शाम, आप चुनावी बातें और चुनावी सरगर्मियां तेज़ हैं। हम पहुंचे हैं हजारीबाग के इस झील के पास, जहां पर रोज़ कई सैकड़ों की तादाद में लोग यहाँ पर, जो स्थानीय लोग हैं वो मॉर्निंग वॉक्स के लिए आते हैं, एक्सरसाइज के लिए आते हैं, अपने फिटनेस का वो ध्यान रखते हैं। अब हम इनसे जानने की कोशिश करेंगे कि आखिर पिछले पाँच सालों में जो मौजूदा सरकार है और विपक्षी दल है, उनकी फिटनेस रिपोर्ट क्या कहती है। आप चुनाव सर पर हैं और आप, हम जानते हैं कि आप लोग इस पर ध्यान रख रहे होंगे कि कौन क्या वादे कर रहा है, पिछले वादे पूरे हुए, खुश हैं कि एक बार फिर चुनाव हो रहे हैं और एक बार फिर परखने का मौका मिलेगा आपको, पार्टियों को और उम्मीदवारों को।
वर्तमान में भी आप देख सकते हैं हजारीबाग का सबसे खूबसूरत ये झील है, जहां पर आप यह रिपोर्टिंग दर्ज कर रही हैं। झील पाँच सालों में दिन ब दिन हजारीबाग की इस खूबसूरत ये आत्मा कही जाती है। यहाँ प्रतिदिन सैकड़ों नहीं हजारों की संख्या में एक्सरसाइज करने के लिए लोग आते हैं और झील पूरी तरह प्रदूषित हो चुका है। और दुर्भाग्य की बात है कि हम लोग कई बार इस पूरे झील को ग्रीन जोन एरियाज घोषित करने के लिए राज्य सरकार से मांग किया, लेकिन दिन ब दिन यहाँ कुछ न कुछ निर्माण हो रहे हैं और झील भी पूरी तरह ध्वस्त होता चला रहा है, अपने पुराने गौरव को खोता चला जा रहा है। उसी तरह जो विकास का फिटनेस है हजारीबाग का, हजारीबाग विधानसभा का, लगभग लगभग कोई भी रास्ता आपको अच्छा नहीं दिखेगा। हर जगह गड्ढा है, गुढ़ा है, हर जगह कुछ न कुछ गड़बड़ी आपको दिखेगी। पूरा शहर आपको लगेगा कि एकदम पौराणिक शहर बनता चला जा रहा है। विकास के नाम पर खर्चे बहुत हो रहे हैं, लेकिन पैसा बिल्कुल बिल्कुल दिखाई नहीं दे रहा है।
लेकिन ज़मीन पर दिखाई नहीं दे रहा है। आपकी भी चिंता यही है कि आपकी सबसे बड़ी चिंता क्या है इस इलाके में?
चिंता सबसे बड़का यही कि कोई काम नहीं हो रहा है। पैसा फंड पूरा आता है सरकार के द्वारा, लेकिन काम धरातल पर कुछ नहीं उतरता है। तो इसी पे विशेष ध्यान दिया है। अभी तो जो भी विधायक में खड़ा हुआ सब नया है। अब इसी में आपको सेलेक्ट करना है कि किसको लेके आना है।
हम्म।
माने एक भी कैंडिडेट पुराना नहीं है।
तो एक्सपीरियंस मैटर करता है आपके लिए और आप चाहते हैं कि अनुभवी जो उम्मीदवार हैं वो यहाँ से जीतें। ये बताइए कि आपकी सबसे बड़ी चिंता क्या है और क्या लगता है कि सबसे ज़रूरी काम इस वक्त इस इलाके के लिए क्या है?
इस इलाके के लिए सबसे ज़रूरी काम है झील का नवनिर्माण, जो हमारे भैया बोले इनको ग्रीन जोन जोन घोषित होना चाहिए। और जहाँ तक चुनाव की बात है तो चुनाव में हर आदमी सबसे पहले राष्ट्रवाद देखता है। राष्ट्रवाद अगर जिंदा रहेगा तो चुनाव बहुत होते रहेंगे और बहुत प्रत्याशी जीतते रहेंगे। आज के दौर में झारखंड की सबसे बड़ी समस्या है पलायन, शिक्षा और गरीबी। यहाँ का दोहन ही सिर्फ किया है जो भी केंद्र में सरकार बना है।
आज स्थिति ये हो गई है कि कोई भी प्रत्याशी अपने आप में यह वादा करने में सक्षम नहीं है कि यहाँ का हम दोहन नहीं होने देंगे।
तो आप कह रहे हैं कि रोजगार, शिक्षा, स्वास्थ्य सेवाएं ये ज़रूरी है और इसी का विकास भी होना चाहिए। अब आप जब सुबह आज रोज़ सुबह आप इधर आते हैं झील के पास वॉक के लिए, तो जैसा कि बाकी लोग कह रहे हैं कि इस इलाके का विकास होना, साफ सफाई होना, एक टूरिस्ट स्पॉट भी है हजारीबाग जो घूमने आता है, आपके परिवार वाले, जानने वाले, I am sure आप उनको यहाँ भी लेकर आते होंगे। तो आप लोग चाहते होंगे कि यहाँ पर साफ सफाई हो, बेहतर इंतज़ाम हो, ताकि इसको आप लोग सहेज कर रख पाएँ, लेकिन ऐसा हो नहीं रहा है। इसके अलावा आप लोगों की चिंताएं क्या हैं, क्या चाहते हैं, वो मुद्दे क्या हैं जिस पर ध्यान देना चाहिए? आपको लगता है कि उम्मीदवार पाँच साल बाद ही दिखाई देते हैं और पाँच साल गायब रहते हैं?
देखिए, सबसे बड़ी बात है आज देश में या हमारे राज्य में जितने भी राजनीतिक पार्टियां हैं, लोगों को ठगने का केवल काम करती है। आते हैं अपने सत्ता को <clears throat> पे काबिज होने के लिए और पैसे का लोभ दे के वोट खरीदने के लिए। आज जितने भी प्रत्याशी हैं, आज जितने भी राजनीतिक दल में जितने भी लोग को मिल रहा है टिकट, वो पैसा पहले खर्च करके आ रहे हैं, तभी वो चुनाव लड़ रहे हैं। तो उनकी नज़र एक ही रहती है कि पहले पैसा कमाओ, जितना पैसा मैंने पार्टी फंड में दिया है उतना पहले जुगाड़ कर लो और अगले इलेक्शन के लिए फिर हमको 10 करोड़ 20 करोड़ खर्च करना है, तो पहले वो अपना पॉकेट भरने के लिए कर रहे हैं, उसके बाद ही वो जनता के लिए ध्यान दे रहे हैं।
हम्म।
इस वजह से मेन जो समस्या है विकास नहीं होने का यही है। मैं सभी राजनीतिक दलों से मांग करूंगा कि ईमानदारी पूर्वक और जितने भी प्रशासनिक दल के प्रशासनिक क्षेत्र के अफसर है वो ईमानदारी पूर्वक काम करें, तभी वो विकास कर पाएंगे और तभी वो यहाँ पे या पूरे।
ईमानदार उम्मीदवार, ईमानदार राजनीतिक पार्टी और ईमानदार सरकार की ज़रूरत है। आप वोट डालते हैं? आप यंग वोटर हैं हजारीबाग के।
मैं फर्स्ट टाइम वोटर हूँ।
अरे वाह, फर्स्ट टाइम वोटर हैं, तो ये सब सुन रहे हैं, मायूस हो रहे हैं क्योंकि ये लोग तो बहुत बार वोट डाल चुके हैं।
जी बहुत मायूस है, यहाँ का सिस्टम ही बहुत ख़राब है। ना रोड्स है, ना नाली है, ना ट्रैफिक नियम है और ना ही हम लोगों के एजुकेशन का कुछ पॉलिसी अच्छा है और ना ही हमारा है ना जॉब के लिए कुछ अपॉर्चुनिटी है। कुछ भी नहीं है इस डिस्ट्रिक्ट में। यहाँ पे सिर्फ कैंडिडेट आएंगे, अपना रोटी पकाएंगे और चले जाएंगे। जनता का इन्हें कोई लेना देना नहीं है। ये बस अपना बिल्डिंग बनाएंगे, अपना इंफ्रास्ट्रक्चर खड़ा करेंगे, अपने बच्चों को डेवलप करेंगे। हम हम लोगों का और हमारा मतलब पब्लिक के लिए, के लिए कुछ नहीं करते हैं। और अगर आप इनके दरवाजे पे चले भी जाएंगे ना कभी, तो आपको पहले एक घंटा वेट करना पड़ेगा या दो घंटा वेट करना पड़ेगा। थोड़ा सा अगर उनके जनप्रतिनिधि बात कर लिए तो कर लिए, वरना आपका कुछ नहीं होने वाला है यहाँ।
तो ये बताइए कि एक जिम्मेदारी एक वोटर की भी, एक नागरिक की भी बनती है। पाँच सालों में जब दरवाजे पर उम्मीदवार आते हैं तो तब उनसे सवाल जवाब किया जाता है, लेकिन एक जिम्मेदारी हमारी भी है एज अ वोटर कि उन पाँच सालों में हम जाएं उनके पास कि आपने जो वादे किए थे पूरे नहीं हो रहे, तो वो जिम्मेदारी भी निभाना एक वोटर के लिए ज़रूरी आपको लगता है?
जी बिल्कुल लगता है। देखिए एज अ वोटर हम लोगों का ये काम है कि कैंडिडेट को अच्छे तरह का से चूज़ करके उसको वोट दे और उससे सवाल करे। ये हम हम वोटर का भी अपना कमी है कि हम लोग अपने जनप्रतिनिधि अपने अरे कैंडिडेट से जाके पूछते नहीं हैं। क्यों? क्योंकि डर लगता है। सबसे बड़ी बात है फियर, क्योंकि डर लगता है अगर जाएंगे पूछने तो शायद हमारे साथ कुछ ना हो जाए, वरना पूछता है पब्लिक, पूछता है पब्लिक में आक्रोश है हमेशा, वो लोग में गुस्सा होता है कि ये हम हिम्मत नहीं हो पाती है, और जिनसे हिम्मत हो पाती है उन्हें दबा दिया जाता है।
लेकिन हिम्मत नहीं, हिम्मत नहीं है।
बिल्कुल सही बात।
हम्म।
क्योंकि अक्सर यहाँ पे माफिया ही बन जाते हैं कैंडिडेट।
नहीं, डरने वाली कोई बात नहीं है। देखिए, सब स्वतंत्र आज के प्रजातंत्र जगह में, ऐसा कोई कहने वाली बात है। अपना बात तो आदमी समय रखता ही है। अगर मेरा हमको तकलीफ है तो हम किसके पास जाएंगे? हम तो उन्हीं के पास जाएंगे जिनको हम चुन के लाए हैं। तो ऐसा नहीं होता ही है काम, बस ये है कि उनके लिए आपको उसके बाद टाइम देना पड़ता है। सरकार किसी की बने, पर नौजवान युवा जो लड़के आज इतना परिश्रम करके पढ़ लिख के माता पिता का कर्ज के बोझ के तले दबे हुए हैं, हम सरकार से यही कहना चाहते हैं कि उनको रोजगार दीजिए, चाहे किसी भी क्षेत्र में दीजिए, जिसकी उसकी काबिलियत है, जिस हिसाब से उनको उस जगह पर उनको जरूर देना चाहिए।
छात्रों के हित के लिए बात की है, रोजगार देने की।
बात छात्रों के हित की चिंता हो, आपके लिए सबसे बड़ी चिंता क्या है जिसका ध्यान देना चाहिए आपके नए प्रतिनिधि को?
बेरोजगारी, यहाँ पे बहुत रोजगार का कमी है और रोजगार चाहिए सबको। रोजगार के लिए ही इस बार यहाँ के युवा वोट करेंगे। यहाँ का चुनाव जो होना है वो मुझे ऐसा लगता है कि पार्टी विशेष ना होकर व्यक्ति विशेष चुनाव है, और जो व्यक्ति अच्छे हैं, जो व्यक्ति लोकल है और जो सही है, उनको ही इस बार जनता वोट करेगी।
जी, तो ये रही यहाँ के वोटर्स की, हजारीबाग की जनता की फिटनेस रिपोर्ट अपने जनप्रतिनिधियों के लिए, अपनी राजनीतिक पार्टियों के लिए। देखना होगा कि इक्यासी विधानसभा सीटों के लिए झारखंड की जनता क्या फैसला लेती है। तब तक झारखंड से लगातार कवरेज आप देखिए NDTV India पर। कैमरामैन मोमिन के साथ Sikta Deo, हजारीबाग, NDTV India.